और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे समवाद आता अनिल सैनी हमारे साथ जुड़ सुपके हैं अनिल कानपूर जी अनिल आप से जाना चाहूंगी कि क्या कुछ इस सिती लॉकडाउन के चलते देखी आपने जी बिल्कुल आपको बता दो लैंदपूर की वो सट्के जहां पर एक पहले पैर रखनी की जगह निमिल से थी आवा गमन इतना अधिक होता था कि लोग जामों में फसे रहते थे आज उन सड़कों पर समनाटा पफरा हुआ है पुलिस का सक्त पैरा है आपको बता दो जो चार बजे से लेकि ग्यारा बजे तक का समय दिया गया था लोगों को खरीदारी करने के लिए उस समय पर भी पाबंदी पूरे तरह से लगा दी गई गया है अब पुलिस आने जान कि अजने वालों से गहंता से तूफटाज कर रही है उचित कारा लगने पर ही उनको जाने दे रही है अनिता गाली के ठागज लेकर उनका चलान कर रही है और बंदात्मा थारवाई भी कर रही है आदको बता दो जिए तरह से कानपुर में लगातार को नपाजिती मरीज मि अजने वालों से निपट रही है जी तो इसके बावजूद ऐसे लोग अभी भी दिख रहे हैं जो घर से निकलने की कोशिश कर रहे हैं ती गंभी रिसिती में जाना चाहूंगे कल से आज में क्या फर्क दिखा हलाकि लॉक्टाउन के सिती कल भी थी आज भी आज तो पूर जिनको जरूरी वक्तिवे खरेगना है वो आज खरी सकते कल पूल का पर्तिबंदर रहेगा हर जगह पर प्रतिकोई भी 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 थी बिना वज़या फड़को परना गुमे बिना वज़या घर से ना निकले और अगर कोई विसम इस्तिती है अगर वह से निकलना मजबूर है तो उसके परियाब सुबूद लेकर ने के लिए कि उसकारां से जार आए तो जब पुलिस ने आज लोगों से रोक कर पूस्ताथ की जिनको बेवजा गूम रहे तो उन पर तो पुलिस ने रंदात्मा करवाई की वही जो वज़य घर से निकलने के वज़या जब लोग कर दिया हलाग कि इस समय तो जहापर मैं ख़़ा हूँ अपर पूरी तरह थे सनाटा पासा हुआ हूआ है अगे जानवालों तो पुलिस ने रहे प्राइद कर रही है तो सक्त पहरा है जो सब्स्ताथ की गई है उसको क्ले कर कि क्या कुछ देखा आपने दुकाने तो खुली कि लोगों को किसी प्रकार की दिक्कात रहो इसके लिए होम डिलेवरी का एक माद्यम बनाया गया था जो भी ठेले वालों और फल वालों को गली में घुनने की तो तो गली तो गलीयों में जाकर जो अपना जो रूरी पामान जह सकते पल और जो भी आदी और जो भी आटा कि दुकाने कम है लोग ज्यादा है तो जो ओर मिल रहे हैं लोगों को वो जो डिलेवरी बॉय है वो लोगों तक कम पहुंचा अपा रहा है अला कि एक दुकंदार से बात की तो उसने बताया कि उनके पास में करीब आज की डेट में ती से चालीव जो है ओर आचुकी है तो कोशिश की जा रही है कि तकलीफ ना हो लेकिन चुनौती पूर्ण है जिस तरह से इस डिलेवरी बॉय आपने बताया कि कम था और ओर ज्यादा आ रहे थे जाना चाहूंगी कि क्या लोग कम संख्या में ऐसा तो नहीं हुआ कि एक दिन पहले ही लोगों ने इस स्थिती क कर ली हो कुछ इस तरह का भी सुनने में आया जिए बिल्कुल आपको उसादू जो जो पुलिस ने आदेफ जारे किया था प्रिशाशन के ओर से आदेफ आया था लोगों ने जो जैसे सब्गी है और आटा दाल चाहल ये पहले से खरीदी रख लिया था लेकिन जो रोज के रोज के सामान इसल वगरा इनको खरीदने के लिए जो पुलिस में लोगों में जो खरीदारी दिखाई पड़ रही है आटा दाल चाहल तो लोगों ने खरीद रख लिया थे जिए जब फारी चीजों की जो लगातर मंद अभी भी जारी है जो दुकंदार उंगा काईना है कि जो तेल हो गया और मसाला होगे इनकी सब्की बराबर जो है लगम डिमांड आ रही है और वाट डिलेवरी कम होनी के वज़े से वो लोगों तक समान कम पहुचा पा रहे हैं गेर साम से ही जैसे लोगों को यह पता चला था कि कल पूरी तरह से लाग डाउं गाएगा वैस पहुचाने की बवस्ता कर रहा हैं लेकिन फंखे आजी खोली की कारण यह पूर्ट डिलेवरी वा उनकी मांगों को पूरी नहीं कर पा रहा है जी राशन की तो बात आपने बताई लेकिन रोज के जो समान होते हैं दूथ हो किया ब्रेट होगे यह चीजे जो बिल्कुल फ लोगों में अफरात अफरी भी देखने को मुले थी कि कहीं आफनाओ की 11 बज्या है और समान ना ले पाएं तो और प्लीफ आकर उनकर लाटी चलाने लगे इस तरह कि भी लोगों में दर देखने से मिला था लोगों फे बात भी की गए तो उन्होंने साप बताया था कि बहुत बर शुखरिया जोने के लिए तमाम चांकरी देने के लिए तो लॉक्टाउन पर पुलिस और प्रिशासन पूरी तरह से सकत दिखाई दे रहा है तमाम तरीके के चुरौतिया सामने आ रही है हाला कि बहुती बारी की से व्यवस्ता बनाई गई है पूरे तरीके से जो होम डिलिवरी है उसकी पूरी विवस्ता की गई है सभी को सोविधा रहे किसी को भी दिकत न होने पाए कि किस तरीके से वो सामान मंगाएंगे इसको ध्यान में रखते हुए तमाम जो दुकानुदारों को चिनहित किया गया उनके नंबर वाइरल किये गए है कि आप मंग जा रहे थे और डिलेवरी बॉय जैसे कि सीमित होता है अभी चुनौती पूर्ण इस्तिती है लेकिन जल्द ही ये भी नियंतेत हो जाएगी कुल मिलाकर कि किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं जरूरत है तो सिर्फ और सिर्फ घर पर रुकने की लॉक्टाउन के नियमों का पालन करने की व्यवस्ता पूरी बनाई जा रही है जिस तरह से सकती से बरत रही है पुलिस लोगों के साथ में कि भाई अनावर्शक रूप से आप ना निकले और जो भी निकल रहे है उनसे पूछताच की जा रही है गहन पूछताच की जा रही और जायज होने पर ही उ आज उस समय भी सनाटा रहा क्योंकि आज खरीदारी करने की भी अनुमती नहीं थी और जो जरूरत तसामान है उसके लिए होम डिलिवरी की पूरी तरह से व्यवस्ता आपको बता दें कि कानपूर में फुल लॉक्टाउन हो चुका है कानपूर के जिन इलाकों में कोरोना संक्रमितों का मुवमिन्ट हुआ था उन एरियास को इलाकों को रेड जोन खोशित कर दिया गया है और कानपूर से ही मरिस अवाद अता अर्शोक दिक्षित भी हमारे साथ जुड़ चुके है अर्शोक जिस तरह से आज फुल लॉक्टाउन आस्ते शुरू हो चुका है सड़कों पर सुभा से ही सनाटा पस्त्रा दिखा आपने क्या कुछ देखा अर्शोक जारा रहा है थी जोसको अटाक पूरे दीन पर चौवी सग्ड़ कर दिया जया जया है और इस प्लीस पुरी तरह मुस्टाई थे चारे चिक्र रहा है और आने घाने वाले लिगों जाने जा जाने भी आ रहा है कुछ लोग मानने से लोग आज़ेश में मालों जिसका इसको लेकर की पूरी व्यवस्ता भी की गई है होम डिलिवरी की व्यवस्ता की गई है लेकिन लोगों में किसी तरह का कुछ अफराद अफरी का महौल कुछ ऐसा तो नहीं कि वो पैनिक हो रहे हों कि अब तो बिल्कुल नहीं निकल पाएंगे क्या कुछ देखा आपने जाना चाहूंगी जिस तरह से इलकुछ लोग जो निकलते दिक रहे हैं किसी वज़ा से निकले जब किस सोक्टी घर देखने को मिली कल से और आज के दौरान आज क्या अत्रिक्त सक्ति देखने को मिली जगे पर गरव से लेकले इसको नकर ज़ा है जिस चर Cand will any कर जा नहीं है और लोग जोड़ने के लिए जानकारी देने के लिए तो आपको बता दें कि लॉक्टाउन पर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से सक्त है सरकों पर सनाटे की स्थिती है यानि कि वो समय जब लोग खरीदारी के लिए निकलते थे जब कुछ चहल पहल देखी जा रही थी अब उस वक्त भी लॉक्टाउन है यानि कि उस वक्त भी आपको घर से निकलने की अरूमती नहीं है पूरी तरह से लोगों से घर पर रहने के लिए कहा जा रहा है लॉक्टाउन के नियमों का कड़ाई से पालन करने के लिए कहा जा रहा है और ऐसे में वो लोग जो इन नियमों के अंदेखी कर रहे हैं घर से निकलने की जुगत लगा रहे हैं कोशिश कर रहे हैं बिना वज़ा घूमने के उद्धेश से बहाने बना करके निकलने के लिए उनके साथ पुलिस पूरी तरह से सकती बरत रही है आपको बता दें कि जुंड में मिले लोगों के खिलाफ एफ आई आर भी दर्स की जा रही है जरूरत पढ़ने पर डंडे भी चटकाए जा रहे हैं हाला कि कुछ लोगों से हाला कि ज्यादा तरकोशिश ये की जा रही है कि उन्हें समझाया जा रहा है लेकिन कुल मिलाकर के जरूरत के मताबिक पुलिस उसी तरह से व्यवहार कर रही है जैसी जरूरत देखी जा रही है लॉक्टाउन का पूरी तरीके से और सक्ती के साथ पालन कराया जा रहा है और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मेरे समाधता नीरुमिश्रा जुर चुके हैं नीरुमिश्रा जी जिस तरह से सक्ती से लॉक्टाउन का पालन कराया जा रहा है आज से फुल लॉक्टाउन शुरू हो चुका है क्या को चानकारी इस फुल लॉक्टाउन को लेकर आपके पास कर रही है क्या कुछ लगता है क्या जरूरत के मुताबिक इस्थिती के मुताबिक क्या इस्थिती बन रही है फुल लॉक्टाउन कब तक रह सकता है जमातियों को देखते हुए शातन ने निर्र लिया है कि ये लॉक्टाउन धीमे धीमे ये इस फुल लॉक्टाउन को खोला चाहेगा लेकिन फिलहाल ये स्तिती लगातार अभी बनी रहेगी फुल लॉक्टाउन के लिए अभी पूरी तरीके से तैयार रहने की जरूरत है नियमों का पालन करने की जरूरत है जिस उदेश से लॉक्टाउन को लाकू किया क्या है वो देश यही है कि सोसल डिस्टेंस मिंटेन रहे लोग घरों से ना निकले संक्रमन ना हो और अभी जो ये केसेस बढ़े उनी को ध्यान में रखते हुए अब फुल लॉक्टाउन कानपूर में कर दिया क्या है और यहाँ पर रुकेंगे एक ब्रेक के लिए चल लोटेंगे जहार आशन हो फिजाएं उम्मीदे हो नहीं दुनिया को देगे भुशिया जन्नेशन हम नहीं दुनिया की हर देशा में बद लेगे हम समाँ स्वाणिगे हम किरेगे एक ब्रेक ब्रेक का ब्रेक के लिए चल लॉक्त पहो, बज़ा हो जब झाहां इना इन्याओ मेघ रहीं हो इन्यादी छोगें इन्यादी पहले को रपनी इसमय सिकी बन वे इक ते हाई शचेरे We'll rise and shine and lead the way We'll rise and shine and lead the way RMS World is blue RMS World is blue R.M.S. World School R.M.S. World School इस पार भी दे रहा है आपको ब्राइटर लेंगो वर साइट लेंगो पर फ्लाइट तीस से पचास प्रतिशत कर डिसकाउंट आपकी खुशी हमारा हक है श्रीलगन साडीज दर्शित पुर्वा वतिलक नगर कानपुर जिसने पूरी दुनिया को तड़ पाया उसके परदाफाश का हमने बीड़ा उठाया कोरोना पर चीन का कच्चा चिट्था हम खोलेंगे खुल कर बोलेंगे जानलेवा वारस वाला किलर अब बच के जाएगा किदर कोरोना पर चीन एक्सपोज टीवी नाइन भारत वर्ष पर हर रोज तेरी गलिया गलिया तेरी गलिया जिनकी आर्ट्स की है दुनिया दिवानी वो सिंगिंग सेंसेशन आंके तिवारी कांजोर मिला रहे हैं म्यूजिक अटिंग, मौडलिंग और दांस अकडमी अंकेत आर्ट्स अकडमी तू कानपूर अपना हुनर चम्थानी के लिए हो जाओ तैया अंकेत आर्स अकडमी अशोक नगर जीटी रोड कानपूर अधमिशन ओपिन हलो कानपूर मैं संदीपनात अंकेत आर्स अकडमी के सभी छात्रों को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं और आशा करता हूं कि आपकी एक संगित्पन यात्रा बहुत सुखद और आमंदाइक रहेगी करता है मेरे दोस्त अंकित और अंकुर वासियों के लिए जो मुजिशन्स बनना चाहते हैं उनके लिए बहुत खुश्फवरी है मेरे दोस्त अंकित और अंकुर व्तिवारी एक music academy खोल रहे हैं जिसका नाम है अंकित आर्ट्स अकाड़मी और यह दोनों ही बहुत अच्छे music को समझते हैं अच्छे music की कदर करते हैं मैं इन दोनों को बहुत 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 बढ़ाईयां देना चाहता हूँ फॉर अंकित आर्ट्स अकाड़मी और आप जितने भी musicians हैं जो musicians बनना चाहते हैं successful musicians बनना चाहते हैं मैं चाहता हूँ आप जरूर जाएं वहाँ पर आप जरूर सीखे वहाँ पर लेकिस कोई भी कला है उसको आप जितना सीखेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा जब मैं भी कानकूर आऊंगा तो मैं भी चक्कर लगाँगा आपकी अकाड़मी में और सभी स्टूदेंट्स को अपनी तरफ से धेर सारी बधाई और धेर सारी दुवाएं देना चाहता हूँ अंकितिवारी हमारे स्टार कानपूर से उठके उन्होंने जिस तरह बुलंदी हासिल की जिस तरह आस्मान कुछ हुआ आज वो अपना सारा तज्रुबा अपना सारा एक्स्पिरियेंस लेके कानपूर और आसपास के लोगों में बाटना चाहते हैं सुडेंट्स को आगे ल लाकों से एक नहीं हजारों सैक्लों उनकितिवारी हमारी की जिन्देगी को थोड़ा पड़ भी लीजिए आप मुद्दे से भटक रहे हैं सब बोलेंगे सब की सुनेंगे अनुशासन के साथ सवालों की जड़ी अड़ी क्योंकि हमें है देश की पड़ी सुमवार से शुक्रवार शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्जपार अब तो देखना ही पड़ेगा कानपुर के एक मात्र वेश्ट्रस्त्री सुपर स्मेशनिटी फुली SS मॉलिदर ओटी सभी बरकार के कैंसर का वेश्ट्रस्त्री इलाज तो स्थर्ड प्रीक मैं मज्डिटिंटी सुपर वेश्च काद्वार ऴर्टोर्योर्णी चामश्द्रूर्णी चामश्च कर दो बाहर रबेटश् copवार से वेश्च कर देखना है Step 2 I am excited to launch MS Droney Cricket Academy. The aim is to provide 360-degree training approach. You know the helpful best techniques and technology to sharpen your skills. प्रिव एक्रिव कर दिजिए अच्राज मौटन पूमने सक्क और सुन्स भी जट्राज मौन हाथ रज़ भाइस अन्स धर लाइस अन्स अंसार प्रफश्श रजजब र मैं इन्सलिएर अपटिज अंटम टैक्टिए ऑ्राजरी बार्फिटिए ट्राज़ का व्र्फ फ्राज हांसराज मौटन स्कूल शिवपुरी रोड जहासी हम आप सब अब नहीं तो कब नौ बज जाएं तब बहुत हुई राजनीती की माया हम बताएंगे कि आपके हिस्से में क्या आया फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर अब तो देखना ही पड़ेगा हादक वाइरस की सबसे तेज इंटरनाशनल अपडेट्स दिखाते हैं कोरणा पर सबसे भरोसे मन, संतुलित और संपूर्ण खबर बताते हैं सत्य और तथ्य के साथ खबर प्रयोग की प्रमाणिक्ता पर महत लॉक्डाउन में कोरोना पर नॉन स्टॉफ कबरिज जाए ब्रेक की वाद आपको स्वागत है तो इस वक्त की आपको खबर बता रहे हैं जो आकानपुर में फुल लॉक्डाउन हो चुका है यानि कि डियम जो है अब वो पूरी तरह से सक्त हो चुके है फुल लॉक्डाउन का अनॉंसमेंट हुआ है जिसका पालन भी सुभा से ही देखने को मिल रहा है कि पालन हो रहा है सडकों पर सननाटा है आपको बता दें कि साफ साफ कहा गया है डियम क्योर से साफ आदेश के बेवज़ा अगर घर से आप निकले तो जेल जाएंगे देखे कारवाई ते है आपको बता दें कि लॉक्डाउन पर सक्ती के साथ अमल कराया जा रहा है कानपूर में घरेलू चीजों की सिर्फ खरेलू चीजों की ही होम डिलिवरी होकी और बांदा से हमारे समवादता इस पर जानकारी देने के लिए अनन्त हमारे साथ जुड़ चुके है जी अनन्त जिस तरह सिर्फ लॉक्डाउन यहां पर कानपूर में बांदा में क्या इस्तिती कितनी सकती वहां बढ़ती चाहरी है संक्रमण के मते नसर लॉक्डाउन अब पूरी तरीके से यहां इसका पालन किया जा रहा है और खुद लोग समझ रहे हैं कि अभी घर में रहने में ही बलाई है बहार निकलना ठीक नहीं है तो अब ये सिसी तैय हो गई एक रहात की बात है कि बांदा में अभी दो ही कुरोना पॉस्टिव हैं जो पहला कुरोना पॉस्टिव था उसकी दूसरी रिपोर्ट भी निगेटिव आई है कापी लोगों ने रहात की साहती है और अच्छे संकित मिलने है कि यहां पर संकरमन ना पहलेगा और यदि पहलने किसे भी बंदी भी है तो लॉकडाउन का पालन चुकी पूरी तरीके से हो रहा है तो उसकी भी संभावना एक कम है जी तो कुल मिलाकर के लोग खुद से चाकरोग है और एक सकरात्मक भाव भी आ रहा है लोगों में जैसा कि आपने बताया है जिन्सकी पॉजिटिव रिपोर्ट थी वो अब नेगिटिव आ चुकी है तो कुल मिलाकर के मांसिक रूप से तसली है लेकिन सक्ती से पालन करने की अभी भी जरूरत है तो क्या कुछ व्यवस्ता है वहां पुलिस के ओर से देखने को मिल रही है अगर कोई निकलता भी है तो किस तरह की सक्ती और कारवाई की जा रही है देखिए 188 की कारवाई की जा रही है 151 की कारवाई की जा रही है और चुकि अभी तो कुछ ऐसे संकेत यही मिलने है यहां देखने को मिलना है कि यहां पर कोई लोग ज्यादर निकल नहीं रहे हैं जो भी निकलने हैं और पुलिस जैसे कि अपर स्पेल्बी के पाल से हमारी कल बात कुई उन्होंने बताया कि वह जमातियों को जो अभी भी जो लोते हैं वो नहीं चुकी सामने आ रहे हैं तो इसे वह गराबर पुलिस अप्विल कर रही है कि वहां करती कुछ से अपनी जाज करा लिए कोरिंटाइन हो लिए और यदि कोई जाज के आती है उनको आइसलेट के जाएगा उनका पर इलाज होगा और यदि वह इसा नह जमाती है इनका बाहर आना जरूरी है और लेकिन अभी संख्या कुछ उजागर नहीं हो रहा है पर लगता है कि ऐसा बढ़ी तादाद जमाती है जो भी बाहर नहीं आए तो यह बड़ी चुनोती बांदा में बहुतों शुक्रिया जोड़ने के लिए चौनकारी देने के ल सामने आई कि अभी भी कुछ ऐसे जमाती हैं जो खुल करके सामने नहीं आए हैं जिनों ने यह नहीं बताया है कि हां हम जमात में शामिल हुए थे और हम वहाँ पर गए थे ऐसे में बहुत जरूरी है उनसे अपील की जा रही है कि आप निकले अपनी चार्च करवाएं इस किसी तरह की दिक्कत नहीं है जो चीज़ें हुई सो हुई अब सहीयों की बहुत जरूरत है तो कुलमिलाकर के लॉक्टाउन की इस्तिपी लॉक्टाउन के मदे नजर लोग खुद से सकती से पालन करते दिख रहे हैं तो जो लापरवाही बरत रहे हैं पुलिस उनके साथ स तमवादत आशुतोष हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस पर जानकारी देने के लिए आशुतोष उन्नाओं में क्या इस्थिती लॉक्टाउन को लेकर पर जानकारी देखा गया था कई सिकायते हैं इसी मिल लह थी कि सुबह के समय कई बार जमा हो जारही थी बजारों में जिसको लेकर आज पुलिस में खाती सक्षी वर्थी है और सुबहरे साथ बजे से ही चेत्रा दिकारी से भारी पुलिस वर्लों ने याद है कि गली के अंदर करकर लोगों को खड़ेड़ा है तो उसके बाकते इस समय फिलाल पुरा साथ लागडाउन की स्थिती में है तो तो दोड़ने के लिए इस तमान गया था कि लोग अपने घरों में रहें और उनको घरों में ही साधन और सामान मुईया करा जाएगा इसमें काफी कुछ करके प्रसाथांगी और से पूरी ताकत भी यहोंकी गई ती संगठन भी बहुत तारह लगे वह लेकि पिर भी कह जिनको तमाजबीन कहा जाएगा कि लोग तमाजबीन बनकर तरकों पर जबर रस्ती निकल लेते हैं आज मिशेज रूप से पुलिस में मिश्कल श्कोरों के खिलाब भी सुबेरे अभी यहां चलाया है कि जिनको आठ वज़े से लेकर तीन बज़े तक दवा की दुपाने जिसको लेकर आठ पुलिस खास तौर बर खाती शक्त रही है अज़र कारवाई की जारी और जहां डंडों की जरूरत है वहां डंडे भी चलाया जा रही हैं और इधर कानपुर के सीसा मौक शेत्र में भाज़पा के स्थापना दिवस पर भाज़पा महिला मोर्चा की कारे करताओं ने भाज़पा की प्रेणा पूरश पंडितीन त्यालो पाध्याई के चेत्र पर मालयार पड़ किया उन्होंने कहा कि इस समय कोरोना वाइरस के संक्रमेंट से पूरा देश लड़ रहा है ऐसे में महिला मोर्चा मास्क बनाकर लोगों को वित्रित करेगा करेंगे और लोगों के चलते सकती से फुल लॉक टाउन किया किया है ऐसे में आपसे अपील है कि पैनिक होने की जरूरत नहीं है जरूरत है तो गमभीरता से सायम के साथ लॉक्टाउन के नियमों का पालन करने के और इसी के साथ इस खास पोलेचन में इतना ही देखते रहिए जेमडी नियोज नमस्कार काट पुर काट चेल